आज का वीडियो काफ़ी स्पेशल रहने वाला है क्योंकि हम ऐसे दो टोकन्स के बारे में बात करने वाले हैं, उनके बीच में कंपैरिजन बिठाने वाले हैं कि कौन पहले दो जीरो किल कर सकता है। दोस्तों इसका कमिटमेंट 2022 को लेके बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन दो जीरो पहले कौन किल कर सकता है। अगर सेपरेटली इन दोनों के बारे में बात की जाए तो इन दोनों का प्राइस प्रिडिक्शन बिल्कुल अलग अलग रहता है एक्सपर्ट्स के अकॉर्डिंग 2022 के एंड तक। लेकिन दोस्तों दो जीरो की अगर मैं बात करूं कि पहले कौन किल कर सकता है तो उसके बारे में अच्छे खासे तरीके से हम बात करेंगे। पूरा जो पर्सपेक्टिव है सारे चीज़ों पे हम कंपैरिजन बिठाने वाले हैं। तो सीधा सीधा वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, आप समझ गए होंगे दो टोकन कौन से हैं, Kishu Inu और दूसरा है दोस्तों shinja coin Shibnobi. तो जैसा कि आप सीएमसी पर देख सकते हैं दोस्तों, इनकी मार्केट रैंक में अगर देखा जाए तो ज़्यादा डिफरेंस नहीं देखने को मिल रहा है दोस्तों। इसमें दोस्तों 2928 है और इसमें 2927 है। तो दोस्तों थोड़ा सा मार्केट रैंक ज़्यादा है तो वो किसका है, shinja coin का। तो वो इस वजह से भी है दोस्तों क्योंकि एक तो ये ज़्यादा पुराना कॉइन नहीं है, काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड में है और अभी जिस हिसाब से ये बैक टू बैक updates दे रहा है, डोजो स्वैप आ चुका है, तो इस तरह की चीज़ों से दोस्तों इसका जो इसका जो प्राइस है वो थोड़ा बहुत ज़्यादा है और इसकी जो मार्केट कैप है ओवरऑल वो थोड़ी बहुत Kishu Inu से ज़्यादा है, क्योंकि दोस्तों Kishu Inu काफ़ी लंबे समय से थोड़ा साइड वेव कर ही रहा है, लेकिन अभी ये भी काफ़ी एक्टिवली काम कर रहे हैं। जैसा कि आपने देखा होगा, आप अगर आपने Kishu Inu को होल्ड करके रखा हुआ होगा तो आपको पता होगा कि अभी ये भी काफ़ी एक्टिवली काम कर रहे हैं, चाहे वो लिस्टिंग्स की बात हो, चाहे पार्टनरशिप की बात हो, चाहे वो इसमें जैसे कि Kishu किंगडम आ रहा है तो नई नई यूटिलिटीज़ भी ये ऐड कर रहे हैं। तो ये सब चीज़ों में दोस्तों ये कहीं ना कहीं एक दूसरे को काफ़ी अच्छी खासी टक्कर देते हुए नजर आते हैं। लेकिन जैसा कि मैं जैसा कि आप जानते होंगे Kishu Inu को काफ़ी लंबे समय से ये मार्केट में सस्टेन कर रहा है और इसका जो दोस्तों एक फर्स्ट बर्थडे भी निकल चुका है, यानी कि ये इसको मार्केट में एक साल से ज़्यादा हो चुका है। shinja coin के साथ ऐसा नहीं है दोस्तों, लेकिन जो वॉच लिस्ट है उसमें काफ़ी बड़ा डिफरेंस है। Kishu Inu की जो वॉच लिस्ट है लगभग डबल है shinja coin से, जैसा कि आप देख सकते हैं स्क्रीन पर। और इसकी प्राइस, सबसे इंटरेस्टिंग फैक्ट मैं दोस्तों प्राइस से रिगार्डिंग आपको बताने वाला था। जैसा कि आप देख सकते हैं जो shinja coin की प्राइस है उसमें दोस्तों इतने जीरो हैं कि Kishu Inu और इसके जीरोज़ में अगर कंपैरिजन देखा जाए तो छः जीरो ज़्यादा है कि shinja coin के अंदर। लेकिन दोस्तों इसकी सप्लाई भी सेक्सट्रिलियन में और जो Kishu Inu है उसकी सप्लाई क्वाड्रिलियन में है। तो दोस्तों इनकी सप्लाई में भी छः जीरो का ही अंतर है। तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग फैक्ट है। अगर छः जीरो इसकी टोटल सप्लाई यानी कि shinja coin की सप्लाई अगर टोटल सप्लाई में से छः जीरो को एलिमिनेट कर दिया जाए तो उसकी सप्लाई जो है वो क्वाड्रिलियन में रह जाएगी, सिक्सटी नाइन क्वाड्रिलियन समथिंग। तो दोस्तों तो इसकी प्राइस में से भी छः जीरो क्लियर हो सकते हैं, यहाँ से गायब हो सकते हैं अगर इसकी मार्केट कैप को सेम रखा जाए तो। इसकी इन दोनों के प्राइस में जो जीरो है वो सेम हो जाएंगे बिल्कुल, लेकिन ऐसा नहीं होगा। जस्ट मैं कंपैरिजन के लिए बता रहा था क्योंकि इनका मार्केट कैप किस तरह से वेरी कर रहा है इनकी प्राइस के अकॉर्डिंग। इसके बाद में दोस्तों जो दूसरा फैक्ट हम देख सकते हैं, जैसा कि इसकी वेबसाइट पर, इसके ट्विटर पर अगर आप जाओगे और इधर shinja coin के अगर आप ट्विटर पर जाओगे तो दोस्तों ये काफ़ी लंबे समय से मार्केट में है और इसकी कम्युनिटी काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव है। और आज जैसा कि आप देख सकते हैं चार लाख तीस हज़ार से भी ज़्यादा इसके फॉलोवर है ट्विटर फॉलोवर, और दोस्तों इसका जो है डेढ़ लाख से ज़्यादा। और अभी रिसेंटली इसने जो माइलस्टोन है होल्डर वाला वो भी कंप्लीट किया था, सिक्सटी फोर थाउजेंड होल्डर्स इसके हो चुके हैं। ईथर स्कैन पर आप चेकआउट कर सकते हैं। और अगर Kishu Inu की बात की जाए दोस्तों तो मैं आपको दिखा भी देता हूँ इसके जो होल्डर्स हैं Kishu Inu के दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर ये देखिए दोस्तों दो लाख पचपन हज़ार यानी कि ढाई लाख से ज़्यादा इसके होल्डर हैं। तो इस मामले में Kishu Inu काफ़ी ज़्यादा आगे है दोस्तों अगर होल्डर्स की बात की जाए तो। और इसके जो होल्डर्स हैं इन्होंने अभी जैसा कि मैंने बोला इन्होंने अभी एक माइलस्टोन कंप्लीट किया था सिक्सटी फोर थाउजेंड वाला, और अभी थोड़ा बहुत बढ़ गया जैसा कि वन थ्री वन इसमें इंक्रीमेंट आ चुका है। लेकिन इंटरेस्टिंग बात यह है दोस्तों कि ये काफ़ी कम समय में ये चीज़ कर पाया है, shinja coin की मैं बात कर रहा हूँ, क्योंकि अभी जिस तरह से ये बैक टू बैक updates दे रहा है और दोस्तों जो इसका रोड मैप है वो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। अगर इसका फ्यूचर देखा जाए दोस्तों, थोड़ा लंबा अगर सोचा जाए तो ये डोजो वर्स लाने वाला है, खुद की ब्लॉकचेन लाने वाला है दोस्तों, यानी कि मेटावर्स में जाएगा, एनएफटीज़ में जाएगा। अभी जैसा डोजो सेप इसका आ ही चुका था, एनएफटीज़ पर भी एक काम कर रहे हैं। और सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ जो इसकी आने वाली ट्वेंटी ट्वेंटी एंड के आसपास आने वाली दोस्तों ब्लॉकचेन। जैसा कि आप जानते होंगे दोस्तों कि दोनों ही कॉइन इथीरियम ब्लॉकचेन पर हैं अभी, और इथीरियम जितना पॉपुलर है दोस्तों, जितना इथीरियम में कहने का मतलब उसकी प्राइस में पंप आएगा या उसकी पार्टनरशिप बढ़ेंगी तो उसकी ब्लॉकचेन पर जितने भी टोकन हैं उनमें भी हाइप आने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं दोस्तों। शिबा इनु जैसा कि एज एग्जांपल हम ले सकते हैं कि शिबा इनु में भी रैली इसीलिए देखने को मिली थी दोस्तों क्योंकि इथीरियम ने भी दोस्तों अपने दो बार एटीएच बनाया है उसी 2021 में, और शिबा इनु ने तो दोस्तों कमाल ही कर दिया, उसी की वजह से दोस्तों मीम कॉइन का इतना ज़्यादा ट्रेंड भी बना है। लेकिन दोस्तों अगर ट्रस्ट फैक्टर की बात की जाए जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है किसी भी प्रोजेक्ट के लिए, तो फिलहाल अगर देखा जाए तो ट्रस्ट फैक्टर Kishu Inu में ज़्यादा दिखाई देता है। उसका रीज़न दोस्तों ये है क्योंकि इनकी जो पार्टनरशिप है वो काफ़ी अच्छे अच्छे और वेल नोन प्लेटफॉर्म से हो चुकी है, जैसा कि example Traveler dot com, Now payments वगैरह इन सबसे। लेकिन जो shinja coin है अभी काफ़ी नया है, इसकी पार्टनरशिप बड़े-बड़े कॉइन्स के साथ तो नहीं हुई, लेकिन इसके साथ काफ़ी बड़े-बड़े इन्फ्लुएंसर जुड़ चुके हैं, जैसा कि हॉलीवुड सेलिब्रिटीज़ वगैरह आपने देखा होगा, काफ़ी इन्होंने ट्वीट्स वायरल किए थे और मार्केटिंग पर काफ़ी ज़्यादा खर्चा भी कर रहे हैं दोस्तों। लेकिन जो इनकी पार्टनरशिप हो रही है स्पेशली छोटे-छोटे tokens के साथ ज़्यादा कर रहे हैं, जो कि फ्यूचर परस्पेक्टिव से काफ़ी ज़्यादा हो सकती है। तो दोस्तों अभी इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज़ थी जिसका हम जवाब देने जा रहा हूँ मैं, जो दो जीरो सबसे पहले कौन किल कर सकता है दोस्तों, Kishu Inu एक ऐसा प्रोजेक्ट रहा है जिसने अपडेट्स तो दिए लेकिन इसने टाइम काफ़ी ज़्यादा लिया है, काफ़ी स्लो ये काम करते हैं। मार्केटिंग की अगर बात की जाए तो Kishu Inu के टक्कर कोई भी नहीं दे सकता है, क्योंकि दोस्तों मार्केटिंग स्ट्रेटजी इनकी काफ़ी गजब की, इसी वजह से इसकी जो कम्युनिटी कंटिन्यूसली ग्रो भी हो रही है और साथ ही साथ जो इसके ट्विटर फॉलोवर हो चाहे होल्डर्स हो वो कंटिन्यूसली बढ़ रहे हैं और इसको फुल सपोर्ट करते हैं। जैसा कि दुबई एक्सपो की भी अगर बात की जाए तो ये दोनों ही कॉइन ऐसे थे जिन्होंने सबसे ज़्यादा वहाँ पर हाइप क्रिएट हाइप ली थी दोस्तों, सबसे ज़्यादा ये पॉपुलर हुए थे दुबई एक्सपो के अंदर, क्योंकि अपडेट्स इन्होंने काफ़ी ज़्यादा वहाँ पर दी थी। लेकिन जो बेस्ट कम्युनिटी का अवार्ड जीता था वो Kishu Inu टीम ने जीता था, क्योंकि दोस्तों एज अ होल्डर मैं खुद जानता हूँ Kishu Inu को काफ़ी ज़्यादा लोग सपोर्ट करते हैं, काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव इसकी कम्युनिटी है। अभी जैसे कि shinja coin में कुछ प्रॉब्लम्स अभी चल रही हैं, चाहे वो प्राइस डिफरेंस को लेके हो, चाहे वो इसके जो मिसिंग टोकन है उसको लेके हो, तो उस वजह से थोड़ा बहुत हेट इसको मिल रहा होगा, लेकिन वो रेशो इतना ज़्यादा नहीं है, पाँच से दस परसेंट ऑडियंस ऐसी हो सकती है जो होल्डर्स होंगे जो इसको हेट दे रहे होंगे।
तो दोस्तों इन सब चीज़ों में कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि ये दोनों कॉइन एक दूसरे को काफ़ी अच्छी खासी टक्कर देते हैं। लेकिन एज I said, मैं ऑनेस्टली बताने वाला हूं आपको, क्योंकि Kishu Inu दोस्तों ऐसा प्रोजेक्ट है जिसका रोड मैप अभी तक इन्होंने अपडेट नहीं किया है, क्योंकि जो इनका फेज़ फाइव था, जब तक इनकी अगर आप वेबसाइट पर जाकर देखोगे तो वो ऑलरेडी कंप्लीट हो चुका है। लेकिन अब आगे ये क्या करने वाले हैं, तो उन, उनका इन्होंने मून मैप जो रोड मैप है वो अभी तक डिज़ाइन नहीं किया है। तो उसके बेसिस पे दोस्तों ये पता चलता है कि ना तो अभी ये कुछ ऐसा प्लान करें कि ये मेटावर्स में जाएंगे, ना ही ये ऐसा कुछ प्लान करें कि खुद की ब्लॉकचेन लाएंगे या फिर कुछ ऐसी बड़ी पार्टनरशिप इन्होंने रोड मैप में मेंशन की हूँ। लेकिन, लेकिन shinja coin जो है दोस्तों उसमें अपनी खुद की ब्लॉकचेन आने वाली है, मेटावर्स में आने वाला है, तो वो सारी चीज़ें मेंशन भी हैं दोस्तों। तो इस वजह से दोस्तों कहीं ना कहीं shinja इस मामले में लीड कर रहा है कि जो बैक टू बैक अपडेट है, यानी कि ट्वेंटी ट्वेंटी एंड तक भी ये दोस्तों काफ़ी ज़्यादा अपडेट्स देगा according to their road map. लेकिन Kishu Inu के साथ ऐसा अभी नहीं है। तो इसमें भी दोस्तों काम, जैसा कि हम जानते हैं Kishu किंगडम पर भारी काम चल रहा है, एनएफटीज पर काफ़ी काम चल रहा है। तो दोस्तों इसमें बर्निंग का फीचर अभी तक नहीं आया है, इस मामले में भी ये पीछे है, क्योंकि shinja coin में रेगुलर बेसिस पे ये बर्निंग करते रहते हैं, ऑटो बर्निंग भी काफ़ी ज़्यादा होती है। और जैसा कि आपने देखा होगा दोस्तों, डोजो स्वैप हो चाहे कोई भी प्रोजेक्ट हो, जैसा कि अभी ये जो बैक टू बैक पार्टनरशिप भी करें, तो इन सब में कहीं ना कहीं इन्होंने रेट ऑफ जो बर्निंग है, जो shinja tokens की बर्निंग है, उसको काफ़ी ज़्यादा बूस्ट किया है, कहीं ना कहीं डबल कर दिया है। जैसा कि डोजो स्वैप जब से आया तो इसकी जो ऑटो बर्निंग है वो कहीं ना कहीं डबल होने लग गई है दोस्तों। तो इससे दोस्तों एक इंटेंशन यह पता चलता है कि जो shinja की कम्युनिटी है उसका इंटेंशन इसकी सप्लाई को कंटिन्यूसली रिड्यूस करना है, जबकि इस Kishu Inu की जो टीम है उसमें जो इसकी सप्लाई है उसको रिड्यूस करने के ऊपर दोस्तों अभी तक कोई अनाउंसमेंट नहीं है, कोई इंटेंशन नहीं दिखाई दे रहा है। तो इस मामले में दोस्तों हालांकि ऑफकोर्स ये चीज़ काफ़ी श्योर है कि दोनों ही कॉइन इतने ज़्यादा कैपेबिलिटी रखते हैं। अगर हम लॉन्ग टर्म की देखें, दो तीन साल या चार साल तक अगर हम सोचें तो ये तीन से चार जीरो भी किल कर सकते हैं दोस्तों, क्योंकि ये इनके लिए बड़ी बात नहीं है। तब तक क्रिप्टो मार्केट भी काफ़ी आगे जा चुका होगा और तब तक दोस्तों इनमें भी ऐसी ऐसी चीज़ें आ चुकी होंगी, बर्निंग वगैरह हर चीज़ इनमें आ जाएगा, ये तो आना ही है। लेकिन लॉन्ग टर्म में दोस्तों ये दोनों ही तीन से चार जीरो किल कर सकते हैं। लेकिन ट्वेंटी ट्वेंटी एंड तक की अगर हम बात करें तो shinja coin कहीं ना कहीं लीड ले रहा है दोस्तों, पहले दो जीरो ये किल कर सकता है मेरे अकॉर्डिंग, क्योंकि दोस्तों इसमें जो स्पीड है दो अपडेट देने की, जो काम करने की जो इसकी टीम है वो काफ़ी ज़्यादा दिखाई दे रही है कंपेयर टू Kishu Inu. और सबसे जो बड़ा फैक्टर था बर्निंग, जैसा कि मैंने बता दिया, तो बर्निंग का जो सीन है वो Kishu Inu में बिल्कुल भी नहीं दिखाई दे रहा है, बिल्कुल भी उसके बारे में बात नहीं हुई है। तो इस वजह से दोस्तों shinja यहाँ पर लीड कर रहा है। Kishu Inu दोस्तों मेरे अकॉर्डिंग एक जीरो किल कर सकता है, क्योंकि दोस्तों अगर इसमें थोड़ा बहुत बर्निंग की न्यूज़ भी आती है या कुछ बड़ी लिस्टिंग आ जाए, क्योंकि लिस्टिंग के मामले में कहीं ना कहीं आगे हो सकता है, जैसा कि अगर हुबे ग्लोबल और अगर बाइनेंस पर ये लिस्ट हो जाए तो दो जीरो भी ये किल कर सकता है, लेकिन ऐसा पॉसिबल नहीं दिखाई दे रहा है फिलहाल, क्योंकि बेबी डोज कॉइन जैसे भी अभी कॉइन जैसे कॉइन जैसे कॉइन भी अभी लिस्ट नहीं हुई है बाइनेंस पर। तो इस वजह से दोस्तों shinja coin मेरी जो इसमें विनर रहता है और ये लगता है कि पहले ये दो जीरो किल कर सकता है। आपका क्या इरादा है इसके बारे में, आपको क्या लगता है कौन सा कॉइन पहले दो जीरो किल कर सकता है, कमेंट में जरूर बताइएगा। फिलहाल यही था दोस्तों इस वीडियो में। अगर आपको इन्फॉर्मेशन सही लगी हो तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं। फिलहाल के लिए thank you.